टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारतीय टीम का सफ़र खत्म होने के बाद भारतीय टीम वर्ल्ड कप से बाहर हो गई है। मैच के बाद एक और क्रिकेट के दीवाने खिलाड़ियों को जमकर ट्रोल कर रहे हैं तो वहीं दूसरी ओर टीम इंडिया के खिलाड़ी हताश नज़र आ रहे हैं। मैच खत्म होने के बाद जब टीम इंडिया के खिलाड़ी इंग्लैंड टीम से हाथ मिलाकर अपने डगआउट में पहुँचे, तब रोहित शर्मा भावुक हो गए। काफ़ी देर तक रोहित शर्मा को राहुल द्रविड़ के साथ बात करते हुए देखा गया। दोनों ने कुछ देर बात की और उसके बाद रोहित शर्मा भावुक हुए, जहाँ कोच राहुल द्रविड़ उन्हें संभालते हुए नज़र आए। साथ ही टीम इंडिया के पूर्व कप्तान विराट कोहली भी मैदान में निराश नज़र आए। वो अपना मुँह टोपी से छुपाए हुए थे। झुके हुए कंधे बता रहे थे कि किंग कोहली किस तरह इस हार से निराश हैं। बता दें कि टीम इंडिया पहली बार रोहित शर्मा की कप्तानी में किसी आईसीसी इवेंट में खेल रही थी।